इडली तो हम सब हमारे घर में हमीशा ही बनाते हैं लेकिन आज मैं बना रही हूँ रत की एकदम यूनिक सी इडली की रेसेपी ये बहुती सौफ्ट और फ्लफ़ी बनती है ये जैसे रवा की इडली एकदम वाइट बनती है उसी तरीके से ये इडली भी एकदम वाइट और बहुती सॉफ्ट बनती है, इसे मैंने थोड़ा सा आज यूनिक ट्विस्ट देने के लिए इसे ग्रीन बनाया है, ये बहुती टेस्टी है, तो चलिए जल्दी से इस रेसेपी को बनाना स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले मैंने वन कब जितना मैंने सामा लिया ये, इसे तो अब इस एकदम बारिक सा पाउडर बना लोंगी, हमें इसे एकदम महीन पीछना है, ताकि हमारी इडली एकदम सौफ्ट सी बने, अगर इसे आप बड़ा दानेदार पीछ लोगे, तो वो इडली इतने सौफ्ट नहीं बनेगी, दानेदार बनेगी, तो अब इस एकदम बारिक से पाउडर को हमें एक बाउल में निकाल देंगे, और हमें इसका इडली बैटर बनाना है, इडली बैटर बनाने के लिए मैंने ये हलका खटा दही लिया है, वो इसमें डाल देंगे, और साथ में थोड़ा पानी डाल देंगे इसका घुल बनाने क के लिए जादा पानी का यूज नहीं किया है मैंने या पे इसका हमें थोड़ा गाड़ा ही घुल बना के त्यार करना है जैसा हम रवा इडली का बनाते हैं उस तरीकी से गाड़ा ही रखना है हमें से पहले थोड़ा हमें इसे बाद में अगर यह ज्यादा थिक लगेगा तो ह आद में भी थोड़ा पानी एड़ कर सकते हैं अब मैं इस घोल को 10-12 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख दूंगी जिससे की हमने जो समा का यूज किया है वो अच्छे से पूल जाए और साइड में हम ग्रीन चटनी बनाएंगी ग्रीन चटनी बनाने के लिए मैंने धनि थोड़ा सा नीमू डाल देंगे मैंने दही का जादा यूज नहीं किया है यहापे क्योंकि हमें इस चटनी को जादा पतला नहीं बनाना है थोड़ा थेकी बनाना है और अब यह दिखिए हम मैंने इसे बारिक पीस्ट को यह दिखिए मैं इसमें जादा कुछ भी यूज न में रखे हुई अब हम इसका इडली बनाएंगे काफी स्मूथ सा यह पेस्ट हो चुका है हमें इसी तरीकी का चाहिए मुझे ज्यादा गाडा भी नहीं चाहिए इसका घोल ज्यादा पतला भी नहीं चाहिए तो अब इसके अंदर हम स्वाद के अनुसा सेंधा नमक डाल दें जिससे की इडली बहुत ही सौक्ट सी और अच्छे सी खुली खुली बने तो मैंने यह वन फूर्ट टीजपून जितना मैंने यह मीठा सोडा लिया है इसे हम डाल की अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह दिकी मीठा सोडा डालने से इस घोल के अंदर बबल्स आने लग गए है अब हम एक दूसरा बाउल लेंगे और उसके अंदर इस घोल को तुरंत ही 1 फॉर्थ और 3 फॉर्थ हिस्से में डिवाइड कर लेंगे हमें यह एक छोटे बाउल में one फॉर्थ घोल हमें इस एक अलग बाउल में निकालना है और यह प्रोसेश जल्दी करना है क्योंकि हमने मेठा सोडा डाल दिया हैं ज्यादा देर रखना नहीं है मिठा सोडा डालने के बाद ऑर अब हमने जुए वन-फोर्थ भोल लिया है उसके अंदर हमने जो वो घरी वाली चट्नी बना के रखी ती धनी के वो हम़ु लेंगे जञदा नहीं ढालना है हमें कितना है मैंने यहाब पे तरी तुरीक हाफ вас इस एक घ्रीं पेस्ट बन चुका यह इलिए और¥ साइड में मैंने इडली के कुकर को भी रख दिया है पानी गरम करने के लिए और इडली के जो फ्लेट है उसे मैं घी से या पर ग्रीस कर रही हूँ आप चाहे तो इसे ओयल से भी ग्रीस कर सकते हैं और अब इसे थोड़ा सा और यूनिक बनाने के लिए इसके अंदर मैं काजू रख रही हूँ ताकि ये और भी सुन्दर दिखी हमारी इडली तो मैंने इस काजू को सेंटर में रख दिया है इस इडली ट्रे में और अब हमने जो green वाला पेस्ट बनाये था उससे हम काजू को cover लेंगे पैस्ट को सिर्फफ हमें काजू cover करने है इस ग्रीन से फैस्सिंपल भॉत पेस्ट को cover कर लेंगे ये थे कर ब्रूरा कवर करना है उपर ग्रीन नहीं दिखना चीए उपर सिर्पी वाइट वाला घोली बन्यास तरीके से हम अच्छे से उपर फैला देंगे अगर यह ग्रीन कलर वाला बैटर उपर दीखेंगा तो हमारी इडली इतनी आची नहीं दिखेगी उपर से तो अब मैंने इस सारी इडली को भर लिया है इस अंचे में और अब हम इसे कुकर के अंदर डालके इसे 10 से 12 मिनट के लिए पका देंगे यहां पर टाइम का ध्यान रखें नहीं तो हमारी इडली ज्यादा ओर को जाएगी तो हाड हो जाएगी और अब मैं इस इडली को हम इस कुकर से निकाल देंगे इस कुकर के अंदर हमें रखना नहीं इडली को नहीं तो यह हाड हो जाएगी और यह देखी हमने इडली को निकाल दिया इस कुकर से और अब हम इसे चार से पांच मिनट के लिए हलका सा ठंडा कर लेंगे ताकि हमारी अच्छे यह डी मोल्ड हो गई है इडली और यह देखे काफी सॉफ्ट भी बनी है उपर से एक दों वाइट और नीचे से ग्रीन बहुत ही यूनिक सी इडली बनी है हमने जो यह ग्रीन पेस्ट डालना है इससे इडली में एक अलग सा टेस्ट भी आता है और तिकने में भी यह सुन्द यह डाल देता क्याकि मैं आज इडली भी हरी बना दीती तो इसलिए मैंने इसे चटनी को भी हरा बना लिया है और यह इडली इस नारेल के चटनी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है यह दिखी एक इडली को मैं आपको तोड़के दिखाती हूँग यह कितनी सॉफ्ट और कितनी फलफी से यह इडली बनी है काफी अच्छे से फुल के तयार हुई है अपने यह इंस्टन्ट इडली बनाया है ज्यादा देर इस गोल को मैंने रखा भी नहीं है और नहीं मैंने समा को भीगो के यह रखाता यह मैंने इंस्टन्ट बनाया है दस मिनट में फिर भी यह बहुत ही अच्छी बनी है ये देखिए मैं आपको एक इडली को तोड़के दिखाती हूँ ये बहुत ही अच्छी बनी है अंदर तक अच्छे से कोक हुई है जैसी हम रवा इडली बनाते हैं सेम उसी तरीके से ये इडली बनी है ये देखिए कितनी सॉफ्ट है ये टुटने इडली का तो इस नव्रात्री में आप भी इडली को बना के ट्राय करें ये आपको बहुत ही अच्छी लगीगी हम प्लेएन वाइट इडली तो हमेशा ही बनाते हैं इस बार थोड़ी से यूनिक हरी चटनी के साथ इसे बना ये बहुत आच्छी लगेगी और आपको इसे खाने में भी मजा आ जाएगा तो एक बार इस रेसेपी को आप जरूर ट्राइ करें और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें